जहां से बड़ी कपर आ रही है यूटी गरीब कल्यांड रोजगार अभियान की शुरुआत हो चुकी है इस वक्त की बड़ी कपर आपको लख्यों से बता रहे हैं जहां पर पीम मोधी और सीम योगिया अधनात ने इस योजना की शुरुआत की है यूटी की गरीब कल्यांड रोजगार अभियान की शुरुआत आज हो चुकी है इसी के साथ पीम मोधी और सीम योगिया अधनात करेंगे इस यूजना की शुरुआत पीम मोधी यूपी के छे जिलों के लाभारती हो को बात बताएंगे इसी के साथ लखनों से बड़ी ख़वर आपको बता रहे हैं यूजनाड योजगार अभियान शुरुआ हो चुका है पीम और सीम योगिया अधनात ने इसकी शुरुआत की है यह पीमें गरीब कल्यार रोजगार अभियान की शुरुआत हो चुकी है लखनों से इस वक्त की बड़ी ख़वर ने इसकी शुरुआत की है उपुआत ही। देड़ लाख लोगों को इससे रोजगार मलेगा। कोरोना संकर को बेखते हुए इस योजना की शुरुवात की गई है। यूपी में गरीब कल्यान योजना को रोजगार योजना की शुरुवात की गई है आज। और पीम मोदी और सीम योग अदिनाथ में शुरुवात की है। लक्नों से बड़ी कवर बता रहे हैं आपको उस वक्ती डेड़ लाख लोगों को रोजगार मिलेगा। इस योजना के तहित डेड़ लाख लोगों को रोजगार मिलेगा। और यूपी में यूपी गरीब कल्यान रोजगार अभियान की शुरुवात पीम मोदी और सीम वोगी अधिनाथ दौरा की गई है। अस वक्ती बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं। यूपी गरीब कल्यान रोजगार अभियान की शुरुवात आज गो चुकी है। यूपी प्योटीम मोदी और सीम योगी अधिनाथ दौरा की गई है। इस योजना के तहट सभयान की तहट तेन लाख लोगों को रोजगार मुहिया करारी है। सरकार कुरोना संकर को देखते हुए योजना की शुरुवात की गई है। इसे के साथ साहिच सद्धिक की जुचोके हैं बियोर जी फमाई साथ लखनव से। साहिच जी क्या है पूरा मामला और क्या है ताजा अपनेट वहां से। अननिया आपको बताना चाहेंगे उत्रपदेश सरकार ने बहुत पहले वहदा किया था कि जो भी प्रवासी मजदूर आए हैं उनको रोजगार मिलेगा। आज सवा सव करोल लोगों को रोजगार मिलेगा। प्रदानमंती नरेद मोधी, मुख मंत्री, योगी अदिपनाथ आज सभी को रोजगार देंगे। प्रदानमंती वीडियो कांफरेंसिंग के माध्यम से छे जिलों में रोजगार देंगे। जिसमें प्रवासी मजदूर हैं, जो मनगेगा के मजदूर हैं, इन सब लोगों को रोजगार मिलेगा। प्रवासी मजदूर हैं, उनको घर पे बैठना नहीं पड़ेगा, मनेगा के माध्यम से और जो विभीन सरकारी योजने माध्यम से उनको रोजगार देंगे। प्रवासी मरेन मोदी इससे पहले भी कर चुक है, आज भी वीडियो कान्फरेंसी के माध्यम से सवा सो करूर लोगों को रोजगार देंगे।